इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं welspun कॉर्पोरेशन के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 208.65 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में लगभग स्टॉक में 1.71% जो है ऊपर के लेवल पे क्लोजिंग भी देखने को मिल चुकी है। हमने जस्ट ही आज के ही ट्रेडिंग डे में जो है बनाया है welspun इंडिया के स्टॉक के एनालिसिस के बारे में वीडियो जो है हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया गया है। आप उस वीडियो को भी नहीं देखे हो तो उस वीडियो को भी ज़रूर वॉच करें। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो हमने नीचे की साइड में जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन जो है ड्रॉ किया है। ऑलमोस्ट 200 से लेके 206 का ये वाला जो जोन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, क्योंकि स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम इसी लेवल पे आने के बाद यहीं पे सपोर्ट ले लेकर हमें ऊपर की ओर बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका है। तो इसके चलते ये वाला जो जोन रहेगा हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन रहेगा। आज के दिन भी आप यहाँ पे देख सकते हो एग्जैक्टली स्टॉक यहीं पे आने के बाद यहीं से हमें स्टॉक में जो है तेजी देखने को मिल रही है। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो इसके नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस रख के जो है आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। इसके चलते जल्दी स्टॉक में अगेन ऊपर की ओर हमें बाउंस होता हुआ दिखाई दे सकता है। एमएसीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे तो यहाँ पे अभी तक हमें कोई बुलिश क्रॉसओवर, बुलिश साइन दिखाई नहीं दे रहा है। जैसे यहाँ पे दो तीन ग्रीन कैंडल्स बनेंगे तो यहाँ पे हमें बुलिश क्रॉसओवर होता हुआ भी दिखाई दे दे सकता है। तो चलिए दोस्तों अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 20, 21 और 22 में हमें कंटिन्यूअसली रिवेन्यू और प्रॉफिट में गिरावट होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ, देखिए रेवेन्यू और प्रॉफिट में बहुत ही भारी हमें गिरावट देखने को मिल चुकी है। और रेड फ्लैग की भी बात करेंगे तो moderate numbers of red flag यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें एंट्री प्लान करनी है। और जब भी आप कोई भी स्टॉक का एनालिसिस का वीडियो वॉच करते हैं तो पूरा वॉच करिए ताकि आपको पता चले कि पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स कौन से होते हैं और आपको जो है उसमें इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है, आप इसका डिसीजन अच्छे से ले पाओगे। तो चलिए दोस्तों हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में डीमेट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। टू एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे 100% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद में सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे ही स्टॉक का नाम आप सर्च करेंगे उस पर टैप करके हमें वॉच लिस्ट में ऐड करना है। हमने डायरेक्टली इसको पहले ही ऐड करके रख लिया है। इसमें हमें टैप करना है। टैप करने के बाद देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, यहीं से आप चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पे देख सकते हो। हमने जस्ट इसका चार्ट पे एनालिसिस किया है तो हम यहाँ पे बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हैं तो आप इंट्राडे में करेंगे। अभी हम यहाँ इसे डिलीवरी में ही रहने देते हैं। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करना है। मान लीजिए हमें फिफ्टी क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए फिफ्टी क्वांटिटी एंटर कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि <clears throat> आप स्टॉक को करंट स्टॉक को जो है अपने मनपसंद प्राइस पे बाय कर सकते हो। जैसे इसकी प्राइस चल रही है टू ज़ीरो <clears throat> टू ज़ीरो एट चल रही है, तो आपको इसको बाय करना चाहते हैं 205 के ऊपर, तो आप यहाँ पे लिमिट में एंटर करके रखेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे जाएगी आपका ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि स्टॉक की जो भी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाता है। अभी देखिए नीचे के साइड में बाय का ऑप्शन दिया है, बाय पे हम टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कन्फर्म आ जाएगा, कन्फर्म पे हमें टच करना है। कन्फर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। जैसे हमने डिलीवरी का देखा, सेम टू सेम प्रोसीजर होता है इंट्राडे का। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।